इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में एनएसीसी यानी कि नेशनल आयुष कॉन्फ्रेंस और कंसल्टेशन का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में सांसद Shankar Lalwani और डीएवीवी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर रेणु जैन मौजूद रहे। कॉन्फ्रेंस में मुख्य तौर पर होम्योपैथी क्या है और इस पद्धति से कैसे इलाज होता है, इसकी जानकारी दी गई। कॉन्फ्रेंस के होस्ट और वैज्ञानिक बोर्ड के सदस्य डॉक्टर अश्विनी कुमार द्विवेदी ने कहा, पहली बार आयुष से जुड़ी सभी चिकित्सा पद्धतियों के सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञ एक साथ मंच पर बैठकर विश्व को निरोगी और सुखी बनाने के लिए चिंतन मनन कर रहे हैं। पिछले पांच साल में आयुष मार्केट तीन से बढ़कर तेईस बिलियन का हो गया है। पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियों पर लोगों का विश्वास लगातार बढ़ रहा है। अब हमें एक ऐसे होलिस्टिक अप्रोच को अपनाने की जरूरत है जिसमें दुनिया भर की तमाम नई और पुरानी चिकित्सा पद्धतियों में समन्वित रूप से सहयोग कर कम से कम समय में हम मरीजों को जल्द से जल्द ठीक कर सकें।
हम लोग आज एक दिवसीय कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया है, नेशनल आयुष कॉन्फ्रेंस और कंसल्टेशन। इसकी विशेषता ये है कि मुझे लगता है कि इंदौर सहित Madhya Pradesh में पहली बार ऐसा एक कॉन्फ्रेंस का आयोजन हो रहा है जिसमें आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, योग, नेचुरोपैथी, यूनानी सहित साइकेट्री और न्यूरो सर्जन अपनी बात रखेंगे। टोटल पंद्रह स्पीकर हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट पर वो लोग अपनी बात रखेंगे।